जैपुर से इस वक्त ये बड़ी खबर सामने आ रही है जहां परिक्षा देते समय अध्यापक ने की नाबालिक छात्राओं से छेड़ छाड़ हर्मणा थाने लाके के एक निजी स्कूल की घटना सामने आई जहां आठवी बोर्ड परिक्षा देते समय अध्यापक ने की तीन चात्राओं से अश्लील हरकते विरोध करने पर टीचर ने दिये फेल करने की धमकी और अब परिजनों के शुकात पर थाने में ये पूरा मामल दर्ज हुआ हर्मणा थाना पुलेस तब इस पूरे मामले की जांच परताल में जुटी हुई है और ये बड़ी खबर इस वक्ती राज़ानी जैपूर से सामने आ रही है जहां परिक्षा देते समय अध्यापक ने नवालिक से छेडशाड की है जिसके बाद में चात्राओ दर्ज करवाए गया है चात्राओं का कहना है कि परिक्षा देते समय अश्णील हरकत अध्यापक ने उनके साथ में की और जब शिकायत के बाद कही गई चात्राओं के द्वारा तो फेल करने को कहा गया अध्यापक के द्वारा और ऐसे में देखिए पूरा मामला थाने में चुटी हुई है तीनों चात्राओं से पूश्टाच की जा रही है अध्यापक से पूश्टाच होगी और ये बड़ी कबर जो सामने आ रही है हर्माडा थाने इलाके की खबर है जहां अट्फी बोड की परिक्षा देते समय अध्यापक ने तीन चात्राओं के साथ में अशल पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ संयोगी सत्यन नारण फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं सत्यना इन क्या कुछ जानकारी पूरी खबर को लेकर प्रिशासन का क्या कहना है अब करौब सब्सक्राइब आपको पर शेकारी पूरीचेर उसको रीटेन कर लिया उसे पूसता की जारी है बचार जारा है कि उसके पहले गासे दो तिन केस लगे वें किस वक्त की घटना है सत्य नारण किस वक्त की घटना है जब आज उक्त की बोर का एक्साम चल रहा था और जो चात्राओं ने इसको विरूद किया तो अज्यापक ने उनको फ्यल करने के तमकी दी और उसके बाद में वो क्लास से बाहर आ गया लेकिन जो चात्राओं थी उनने परिक्षा खतम होने के बाद अपने परिजनों के बाद बताई और परिजनों के शिकाष्पते मामला देत लुए फिलाल पुलिस ने तब पर कावई करते हुए जो आरोपी टीटर था उसको लिटिन कर लिया है उसके पूतात की जा रही है उसके बाद में उसी ग्रफतारी किर जाई गया उशी जी सतिनारान आपका बहुत बहुत शुक्री हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हमारे साथ साज़ा करने के लिए